तो आज मैं आपके लिए एक और क्वेश्चन पेपर लेके आया हूँ और ये भोपाल डिवीज़न का क्वेश्चन पेपर है बीपीएल का। जो ये एग्ज़ाम हुआ था ये हुआ था चौबीस दस दो हज़ार चौबीस को और ये था एलडीसी ट्वेंटी फाइव परसेंट और ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट था, यानी कि ये सीबीटी सीबीटी था और ये जेई के लिए था, जेई C&W. तो इसका ये क्वेश्चन पेपर है, देखते हैं इसमें कौन-कौन से सवाल हैं और इसके कौन-कौन से आंसर होंगे। सारी चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं इस वीडियो में। तो चलिए देखते हैं पहला सवाल, what is the diameter of friction ring of LHB brake disc. जो एलएचबी का ब्रेक डिस्क होता है उसका डाया पूछा जाता है कि उसका डाया कितना होता है नए में। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं और अगर हम यहाँ राइट ऑप्शन की बात करें तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा 640 एम एम होगा। ऑप्शन में ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर दो, width of new LHB brake pad. नए एलएचबी ब्रेक पैड की मोटाई कितनी होती है। एलएचबी जो ब्रेक पैड होता है LHB कोच का, उसकी मोटाई पूछी जा रही है, नए में उसकी मोटाई कितनी होती है, तो वो होती है थर्टी फाइव एम एम। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा थर्टी फाइव एम एम। यहाँ पे ब्रेक पैड की मोटाई पूछी गई नए में। अगर ये कंडमिंग पूछी जाए कि कंडमिंग कितना होता है तो वो सात एम एम होता है। जब घिस के सात एम एम रह जाता है तब उस ब्रेक ब्लॉक को कंडम कर दिया जाता है, निकाल दिया जाता है ब्रेक पैड को, सॉरी एलएचबी में ब्रेक पैड होता है। सवाल number three, what is the purpose of dump valve. Dump valve का उद्देश्य क्या है? सारे एक्सल जो है उनमें एक जैसी गति बनाए रखना, या फिर जो व्हील्स हैं उनको स्किड होने से बचाना, ए और बी दोनों, या फिर नन ऑफ this. चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो देखिए जो डंप वाल होता है उसका काम होता है जितने भी एक्सल हैं सबकी गति एक समान बनाए रखना, ये भी उसका काम है, यानी ये पहला ऑप्शन भी सही है। दूसरा, to protect wheel against skidding, यानी कि व्हील को स्किड होने से, स्लाइड होने से बचाना भी इसका काम है, तो ये भी सही है, यानी दोनों ऑप्शन सही है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा option C, A and B both, A और बी दोनों। अब जो डंप वाल होता है, देखिए ये डंप वाल सिर्फ एलएचबी के अंदर होता है, ये आईसीएफ या गुड्स में नहीं होता है। डंप वाल कहाँ होता है? सबसे पहले तो हमारा डीबी होता है, डिस्ट्रीब्यूटर वाल। डीबी से जो पाइप निकलता है वो जाता है यहाँ पे डंप वाल में, ये होता है हमारा डंप वाल। यहाँ से जो निकलता है तो ये हमारा एक ट्रॉली है, एक ट्रॉली के हमारे ये दो एक्सल हो गए, ध्यान से देखिएगा, ये हमारे दो, ये हमारे व्हील हो गए, व्हील डिस्क, और ये दो एक्सल हो गए। तो यहाँ जो है डंप वाल ये है, डंप वाल एक एक्सल के लिए एक डंप वाल होता है, यानी कि यहाँ से एक पाइप निकल के और इसमें ब्रेक सिलेंडर में जाता है, इस वाले में और इस वाले में, इन दोनों बीसी ब्रेक सिलेंडर में जाता है। इसके बाद डंप वाल का जो एक और कनेक्शन है वो चला जाता है ऊपर जो डब्ल्यूएसपी का माइक्रो प्रोसेसर होता है, माइक्रो प्रोसेसर में चला जाता है। डीबी से जो एयर प्रेशर निकलता है वो डंप वाल के थ्रू ब्रेक सिलेंडर में जाता है। कितना प्रेशर जाएगा ये डिसाइड करता है माइक्रो प्रोसेसर। माइक्रो प्रोसेसर के भेजे गए आंकड़े के बिहाफ पे जो डंप वाल है वो प्रेशर को ब्रेक सिलेंडर में भेजता है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। जो माइक्रो प्रोसेसर है इसको चलाने के लिए 110 वोल्ट डीसी चाहिए होता है, जबकि जो हमारा डंप वाल है इसको चलाने के लिए 24 वोल्ट डीसी की ज़रूरत पड़ती है। डंप वाल जो ऑपरेट होता है 24 वोल्ट डीसी पे, और जो हमारा माइक्रो प्रोसेसर है वो ऑपरेट होता है 110 वोल्ट डीसी पे। तो डीबी से जो प्रेशर निकलता है पहले डंप वाल में जाता है, डंप वाल से वो प्रेशर ब्रेक सिलेंडर में जाता है। तो ब्रेक लगाने के दौरान और ब्रेक रिलीज़ करने के दौरान, दोनों के दौरान डंप वाल काम करता है। जब ब्रेक रिलीज़ करना होता है तो ब्रेक सिलेंडर का प्रेशर डंप वाल के थ्रू ही बाहर वातावरण में बाहर निकलता है, जिससे कि ब्रेक रिलीज़ होता है। तो ये समझ गए। अब देखिए, जो डंप वाल की अगर संख्या की बात की जाए तो एक एक्सल पे एक डंप वाल होता है, यानी कि अगर एक बोगी की बात करें तो एक बोगी में दो एक्सल होते हैं, तो यहाँ पे दो डंप वाल यहाँ पे होंगे, दो डंप वाल होंगे दोनों एक्सल के लिए। तो एक एक्सल पे एक डंप वाल, दो एक्सल पे दो डंप वाल, टोटल हमारे एक कोच में चार एक्सल होते हैं, तो चार एक्सल में चार डंप वाल, यानी कि एक कोच में चार डंप वाल होते हैं टोटल। और अगर एक बोगी की बात की जाए तो एक बोगी में दो डंप वाल होते हैं। डंप वाल 24 वोल्ट डीसी से चलते हैं, जबकि माइक्रो प्रोसेसर 110 वोल्ट डीसी से चलता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान से याद करके रखिएगा। चलिए तो अगला सवाल देखते हैं, सवाल नंबर चार, Brake Accelerator इज है। Brake Accelerator क्या होता है? तो ब्रेक एक्टिवेटिंग डिवाइस होता है, या फिर इमरजेंसी ब्रेक एप्लीकेशन डिवाइस होता है, बोथ ए एंड बी दोनों होता है, या फिर नन ऑफ these. कौन सा आंसर सही होगा? तो अगर हम आंसर में देखें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यहाँ पे emergency brake application device. Emergency braking के दौरान Brake Accelerator जो है वो एक्टिवेट होता है और इमरजेंसी ब्रेकिंग में जल्दी ब्रेक लगाने में मदद करता है। अब इसकी संख्या कितनी होती है? तो देखिए, अगर एक कोच है और ये कहाँ लगा होता है, ये एक कोच है, एक कोच में ये बीपी का प्रेशर पाइपलाइन है, बीपी है। इसी पाइपलाइन में एक ब्रांच पाइप होता है जिसके अंदर एक गोल सा आपको डिवाइस देखने को मिलेगा, यही डिवाइस Brake Accelerator होता है। Brake Accelerator इमरजेंसी ब्रेकिंग के दौरान बीपी के प्रेशर को ड्रॉप कराता है। हर कोच में इसकी संख्या एक होती है और इसको इसलिए लगाया गया है कि इमरजेंसी ब्रेकिंग के दौरान सारे कोच का जो बीपी प्रेशर है वो एक समान एक साथ जल्दी से ड्रॉप हो जाए, तो इसलिए ये Brake Accelerator का इस्तेमाल किया जाता है। अगर इनकी संख्या पूछी जाए कि एक कोच में Brake Accelerator की संख्या कितनी होती है, तो एक कोच में Brake Accelerator की संख्या एक होती है। Brake Accelerator के ऊपर मैंने एक पूरा डिटेल में वीडियो बनाया है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए कि कितने प्रेशर पे ये एक्टिवेट होता है, कितने प्रेशर पे ये डीएक्टिवेट होता है, सारी चीज़ें मैंने उस वीडियो में बताया है। चलिए अगला सवाल लेते हैं, सवाल नंबर पाँच, principal application of brake accelerator. Brake जो एक्सीलेटर होता है उसका सिद्धांत क्या है, वो क्या काम करता है। तो emergency braking in each coach of rake, partial braking in each coach of rake या फिर similar braking in each coach of rake, none of these, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, emergency braking in each coach of rake. Rake के हर कोच में इमरजेंसी ब्रेकिंग के दौरान ये एक्टिवेट होता है, काम करता है। चलिए सवाल नंबर छः, what is the full form of PEASD। बहुत सिंपल सा सवाल है, हर बार ये आता है, ज़्यादातर टाइम ये आता है और मुझे लगता है कि आप में से सबको ये आता होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, passenger emergency alarm signal device. सवाल नंबर सात, what is working pressure range of nitrogen cylinder in fire suppression system in LHB coaches. LHB coach में जो अग्निशामन सिस्टम लगा होता है उसमें जो नाइट्रोजन सिलेंडर होता है उसका कार्यशील दबाव रेंज क्या है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। राइट आंसर अगर हम देखें तो हो जाएगा इसका राइट आंसर सी, 150 से 200 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। सवाल नंबर आठ, Brake accelerator in LHB is connected to. LHB में जो Brake Accelerator होता है वो किससे जुड़ा होता है? FP pipe, BP pipe, BC pipe, both A and B. तो राइट आंसर होगा इसका बीपी पाइप, ब्रेक पाइप। अभी ऊपर हमने देखा था ब्रेक पाइप में ये कनेक्टेड होता है Brake Accelerator, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल number now, in LHB coach having air spring how many FIBA device are there per coach. Air spring वाले एलएचबी कोच में प्रति कोच कितने फीबा डिवाइस होते हैं? ऐसे कोच, ऐसे एलएचबी कोच जिनमें एयर स्प्रिंग का इस्तेमाल किया गया है वहां पे फीबा डिवाइस की संख्या कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू या बी दो, यानी कि एक बॉगी के लिए एक फीबा डिवाइस होता है, दूसरी बॉगी के लिए दूसरा फीबा डिवाइस होता है, और ये दोनों तरफ होते हैं। कोच के दोनों तरफ एक एक फीबा डिवाइस का पैनल आपको देखने को मिलेगा। तो एक एलएचबी कोच में टोटल दो फीबा डिवाइस होते हैं। फीबा के ऊपर भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, नहीं देखा है तो चैनल पर जाके इसके बाद देख लेना। सवाल नंबर दस, in LHB coach having air spring how many duplex check valve are per coach. Air spring वाले एलएचबी कोच में प्रति कोच कितने डुप्लेक्स चेक वाल्व होते हैं? अब डुप्लेक्स, डुप्लेक्स चेक वाल्व पहले होता कहाँ है और ये इसका काम क्या है वो आप समझ लीजिए। देखिए जो डुप्लेक्स चेक वाल्व होता है ना, जो हमारा ये बोगी होता है, बोगी के अंदर जो ये हमारा बोलिस्टर होता है, बोलिस्टर जिसमें एयर स्प्रिंग लगा होता है, तो बोलिस्टर का जो ऊपर अपर प्लैंक होता है, यहाँ पे ये टैंक होता है जिसमें एयर प्रेशर होता है, इनके बीच में एक पाइप लगा होता है, इसके बीच में एक वाल लगा होता है, इसका ये होता है चेक वाल और डुप्लेक्स चेक वाल। एक तरह से ये एनआरबी है, दोनों को प्रेशर को बराबर, एनआरबी नहीं है, एनआरबी होता है तो एक तरफ से जाने देता है, एक तरफ से नहीं जाने देता, ये दोनों के प्रेशर को बराबर करता है। अगर एक में प्रेशर ज़्यादा हो गया तो इसके प्रेशर को दूसरे में भेजता है, अगर दूसरे में प्रेशर ज़्यादा हो गया तो उसके प्रेशर को इधर भेजता है। तो ये जो डुप्लेक्स वाल है, चेक वाल, ये एक बोगी में एक होता है और अगर एक कोच में बात की जाए तो एक कोच में टोटल इनकी संख्या दो होती है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दो। चलिए अगला सवाल, सवाल नंबर ग्यारह, in LHB coach having air spring how many levelling valves are there per coach. Air spring वाले एलएचबी कोच में प्रति कोच कितने लेवलिंग वॉल होते हैं? तो ये जो टोटल लेवलिंग वॉल होते हैं ये चार होते हैं। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। जितने बेलो होते हैं उतने लेवलिंग वॉल होते हैं, हर बेलो के लिए एक लेवलिंग वॉल होता है, तो टोटल चार बेलो होते हैं एयर बेलो, तो टोटल चार यहाँ पे लेवलिंग वॉल होते हैं। सवाल नंबर बारह, what is the location of safety valve fitted in liquefied petroleum gas tank wagon. जो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस टैंक का वैगन होता है उसमें सुरक्षा वाल का स्थान क्या है, कहाँ पे लगा होता है? इनसाइड डोम होता है, आउटसाइड डोम होता है, या आउटसाइड ऑन बैरल होता है, या फिर नन ऑफ एबव होता है। तो ये राइट आंसर देखें तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, इनसाइड डोम, डोम के अंदर यहाँ पे सेफ्टी वॉल लगा होता है। सवाल नंबर तेरह, what is the full form of I R C A. I R C A का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है Indian railway conference association. Right answer देखें तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, इंडियन रेलवे कॉन्फ्रेंस एसोसिएशन। सवाल नंबर चौदह, the colour for brake pipe in twin pipe brake system is. जो ट्विन पाइप ब्रेकिंग सिस्टम होता है उसमें ब्रेक पाइप का कलर क्या होता है? बीपी का कलर यहाँ पे पूछा जा रहा है, सिंपल सा है, तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ग्रीन, हरा, हरा इसका आ, कलर होता है बीपी का, ब्रेक पाइप का। और अगर यहाँ पे एफपी पूछा जाता तो एफपी का जो कलर होता है वो वाइट होता है, एफपी का कलर वाइट होता है जबकि बीपी का कलर ग्रीन होता है। सवाल नंबर पंद्रह, the colour for feed pipe in twin pipe wagon is. जो ट्विन पाइप वैगन होते हैं उसमें फीड पाइप यानी कि एफपी पाइप पूछा जाता है कि एफपी पाइप का कलर क्या होता है, तो एफपी का कलर यहाँ पे वाइट होता है। देखिए ये यहाँ पे वैगन के लिए पूछा गया, लेकिन ये चाहे वैगन हो चाहे ये आ, कोच हो, एलएचबी हो, आईसीएफ हो, अगर फीड पाइप पूछा जाए तो फीड पाइप वाइट होगा, यानी और ये फीड पाइप किसमें होता है, ट्विन पाइप ब्रेकिंग सिस्टम जिस भी कोच या वैगन में होगा उसमें ये फीड पाइप होगा। और फीड पाइप यानी कि एफपी, एफपी का कलर वाइट होता है चाहे वो कोच हो चाहे वो वैगन हो, और बीपी का कलर ग्रीन होता है। अगर सिंगल पाइप है, जैसे गुड्स का कोई वैगन है जो सिंगल पाइप है, तो उसमें एक ही पाइप होगा जिसको ट्रेन पाइप भी कहते हैं और ब्रेक पाइप बीपी भी कहते हैं, तो वो ग्रीन कलर का होगा, उसमें वाइट का कोई रोल नहीं है। लेकिन जहाँ ट्विन पाइप है वहाँ पे जो एफपी का कलर है वो वाइट होगा और जो बीपी का कलर है वो ग्रीन होगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं, सवाल नंबर सोलह, एसएबी एडजस्ट क्लियरेंस बिटवीन। जो एसएबी होता है वो किसके बीच में क्लियरेंस को एडजस्ट करता है? Wheel and brake block, tie rod and brake block, anchor pin to control rod और नन ऑफ एबव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A, wheel and brake block. Wheel और ब्रेक ब्लॉक के बीच में जो गैप होता है उसको एस ए बी एडजस्ट करता है। जब हम ब्रेक ब्लॉक नया लगाते हैं और जब गाड़ी चलती है तो ब्रेक ब्लॉक घिसने लगता है, घिसते घिसते व्हील और ब्रेक ब्लॉक के बीच में गैप बढ़ता जाता है। तो उस गैप को कम करने के लिए, मेंटेन करने के लिए एस ए बी का इस्तेमाल किया जाता है और ये एस ए बी उसी क्लियरेंस को एडजस्ट करता है, जितना होना चाहिए उतना बनाए रखता है। सवाल नंबर सत्रह, O M R S full form is. O M R S का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म होता है online monitoring of rolling stock. तो इसका राइट आंसर देखें तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, online monitoring of rolling stock. चलिए सवाल नंबर अट्ठारह, what is the thickness of roof sheet in ICF coach. ICF coach का जो रूफ शीट होता है उसकी थिकनेस कितनी होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। राइट आंसर देखें तो इसकी थिकनेस होती है 1.6 एम एम। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। सवाल नंबर उन्नीस, which of the following is correct about the CBC coupler of LHB coaches. LHB coach के सीबीसी कपलर के बारे में इनमें से कौन सी बात सही है? तो इसमें कौन कौन से ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं? इसमें ड्रॉ गियर और बफिंग गियर एक साथ होते हैं। It combines the draw and buffing gear is one. इसके अलावा इसमें ये जो टेंसाइल है, इसका जो टेंसाइल है यानी जो तान्य है और जो कंप्रेसिव है यानी संपीड़न जिसको कहते हैं, वो जो दोनों फोर्स हैं उसको संचालित करता है। It can transmit both the tensile and compressive force, या फिर by its special design it handles the climb of the vehicle in case of an accident. अपने विशेष डिजाइन के कारण ये दुर्घटना की स्थिति में वाहनों को एक के ऊपर एक चढ़ने नहीं देता है, बाधा पैदा करता है। और तीस चौथा ऑप्शन है all of above are correct. जितने भी ऑप्शन ये दिए गए ये सारे सही हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका D, all of above are correct. यानी कि जो LHB कोच का जो सीबीसी होता है उसकी जो ये खूबी है, इसमें ड्रॉ और बफिंग गियर एक साथ होते हैं। ये जो टेंसाइल और कंप्रेसिव जो फोर्स है उसको दोनों को ये ट्रांसमिट करता है। इसके अलावा अपने डिज़ाइन की वजह से दुर्घटना की स्थिति में एक कोच को दूसरे कोच के ऊपर नहीं चढ़ने देता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। तो right answer all of above are correct, यानी कि सारे जो ऑप्शन दिए गए वो सारे सही हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर बीस, As per the RDSO instruction issued in 2019, which of the following is true about the dump wall choke size? 2019 में जो RDSO का निर्देश था उसके अनुसार डंप वाल चौक का आकार इनके लिए इनमें से कौन सा सही है? तो KBIL model MGS2 के लिए मौजूदा पाँच एम एम चार्जिंग चौक को नौ एम एम चौक से बदला जाना चाहिए, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन है F T R T L model जो S W K P A S R twenty R है, इसके लिए मौजूदा छः एम एम का जो चार्जिंग चौक है उसको नौ एम एम से बदला जाना चाहिए। या फिर तीसरा एफ टी आर एल मॉडल का S W K P A S A S two zero R मौजूदा नाइन एम एम एग्जॉस्ट चौक को हटा दें। तो इसमें से कौन सा सही है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका D, all of above are correct. ये जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं ये सारे सही हैं। ये आर डी एस ओ 2019 में आर डी एस ओ का जो निर्देश था उनमें ये तीनों चीज़ों को करने के बारे में बताया गया था, तो ये तीनों चीज़, तीनों ऑप्शन सही है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। सवाल number 21, which of the following capacity wise colour coding scheme in incorrect of L H B air spring. जो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से कौन सा जो रंग कोडिंग की योजना है, जो आ, इसका जो स्कीम है वो L H B air spring के लिए गलत है। जो आ, जो भी स्कीम इसमें से रंग कोडिंग के लिए वो एल एच बी स्प्रिंग के लिए गलत है। तो 180 के एन येलो कलर का होता है, 160 के एन स्काई ब्लू कलर का होता है और 140 के एन रेड कलर होता है और 120 के एन के लिए लाइट ग्रीन कलर का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसमें से कौन सा गलत है? तो देखिए जो ये गलत है ये ऑप्शन ए हो जाएगा, 180 के येलो कलर, ये गलत है। 180 के जो होता है वो येलो कलर के लिए नहीं होता है। सवाल number 22, permissible variation in wheel tread diameter for the same axle in VG coaches is wheel turning the wheel. जो टर्निंग के समय जो बीजी कोच होते हैं उनके एक एक्सल पे जो दोनों व्हील होते हैं उनके ट्रेड में जो व्यास में, ट्रेड व्यास में यानी डायमीटर में जो अंतर है वो कितना होना चाहिए? तो ये राइट आंसर 0.5 हो जाएगा, 0.5 mm। 0.5 mm एक एक्सल के दोनों डिस्क के बीच का जो डायमीटर का फ़र्क है वो 0.5 mm से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और अगर एक बॉगी की बात की जाए तो एक बॉगी में 13 mm से ज़्यादा का व्हील में जो डायमीटर है उसमें फ़र्क नहीं होना चाहिए। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 0.5 mm। सवाल number 23, the weight of the body is transferred on trolley in ICF coach through. ICF coach का जो वजन है ट्रॉली पे किसके द्वारा वहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाता है? चार ऑप्शन है, जर्नल, व्हील, साइड बैरर या फिर डैशबोर्ड। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा साइड बैरर। साइड बैरर के थ्रू जो आईसीएफ कोच होते हैं उसमें कोच का वजन ट्रॉली पे साइड बैरर के थ्रू ही ट्रांसफ़र होता है, आता है। 24, the maximum standard buffer height above rail level to centre of buffer is. Rail स्तर से बफर की केंद्र तक अधिकतम जो ऊंचाई होती है वो कितनी होती है? मैक्सिमम बफर हाइट के बारे में पूछा गया है, तो ये होती है 1105 एम एम। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अच्छा, यहाँ पे ये जो एम टी में खाली में खाली में मैक्सिमम बफर की ऊंचाई 1105 एम एम होती है। सवाल number 25, what is the full form of W S P? W S P का फुल फॉर्म क्या है? ये भी लगभग आप सबको पता होगा, व्हील स्लाइड प्रोटेक्शन डिवाइस होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे option C, wheel slide protection. यहाँ पे डिवाइस भी जोड़ लेते हैं हम लोग। चलिए सवाल number 26, wheel tapping is done to detect. जो व्हील टैपिंग होता है वो क्या पता करने के लिए किया जाता है? व्हील टैपिंग से कौन सा दोष, व्हील का कौन सा दोष पता चलता है? Any hair crack, any material flaw, any wheel sealing, all the above. तो यहाँ पे एनी हेयर क्रैक, किसी भी तरह का जो दरार होता है उसको पता करने के लिए व्हील टैपिंग का इस्तेमाल किया जाता है। व्हील टैपिंग के द्वारा हम जो रेलवे के जो C&W के काफ़ी एक्सपीरियंस होल्डर जो कर्मचारी हैं वो व्हील पे टैप करके समझ जाते हैं कि व्हील में कोई प्रॉब्लम है, कोई दरार, कोई हेयर क्रैक, इस तरह की चीज़ है कि नहीं है। उसके साउंड से पता चल जाता है, व्हील टैपिंग के दौरान जो साउंड आता है उससे पता चल जाता है कि इस व्हील में कोई हेयर क्रैक या इस तरह का कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल number twenty seven, which of the following is often referred as heart of the air brake system. निम्नलिखित में से किसे अक्सर एयर ब्रेक सिस्टम का दिल, हृदय कहा जाता है? चार ऑप्शन है, brake cylinder, three way dirt collector, auxiliary reservoir या फिर डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व। सिंपल सा है, डीबी डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व। डीबी को ब्रेकिंग सिस्टम का दिल यानी कि हृदय भी यानी हार्ट भी कहा जाता है। सवाल number twenty eight, what is PO यानी कि periodicity of A R T, A R M E, A R M V coaches as per two zero two one instruction. 2021 के इंस्ट्रक्शन के हिसाब से A R T, A R M E, A R M V का जो पीओच होता है वो कितने महीने पे होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे 48 मंथ। 48 मंथ के अंतराल पे इन सब का पीओच होता है। सवाल number twenty nine, at what interval the intensive cleaning of any coach is done. किसी भी कोच की जो सघन सफाई होती है वो कितने अंतराल पे की जाती है, कब की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1 मंथ, एक महीने पे इसकी जो सघन सफाई होती है वो की जाती है। सवाल number thirty, permitted flat faces of ICF wheels. ICF पहियों पे जो फ्लैट फेस होते हैं उनकी अनुमति कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 50 एम एम। और अगर गुड्स की बात की जाए तो गुड्स में ये 60 एम एम होता है। चलिए सवाल number thirty one, number of brake cylinder in a LHB coaches are. LHB coach में ब्रेक सिलेंडर की संख्या कितनी होती है? तो एक LHB कोच के अंदर टोटल ब्रेक सिलेंडर की संख्या होती है 8। यहाँ कोच की बात हो रही है। अगर हम यहाँ दो बॉगी बनाएं, एक कोच के अंदर ये दो एक्सल हो गए और ये दूसरा बॉगी हो गया उसी कोच का, इसमें भी दो एक्सल हो गए, तो हर एक्सल पे यहाँ पे डिस्क होता है, ब्रेक डिस्क जिसको कहते हैं अंदर की तरफ, तो एक एक्सल पे दो ब्रेक डिस्क होता है और हर ब्रेक डिस्क पे एक यहाँ पे ब्रेक सिलेंडर लगा होता है। ये देखिए कुछ इस तरह से। तो एक बोगी में 4 होते हैं, दोनों बोगी में 8 होते हैं, यानी कि एक कोच में टोटल जो ब्रेक सिलेंडर की संख्या होती है वो 8 होती है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, एक एक्सल पे हमेशा 2 ब्रेक सिलेंडर होते हैं LHB कोच में। जबकि अगर हम ICF की बात करें तो ICF में एक को एक एक्सल के ऊपर सिर्फ एक ब्रेक सिलेंडर होता है, यानी कि ICF में एक बोगी में टोटल 2 ब्रेक सिलेंडर होते हैं और अगर एक कोच की बात की जाए तो टोटल 4 ब्रेक सिलेंडर होते हैं, जबकि LHB में टोटल 8 ब्रेक सिलेंडर होते हैं, हर एक्सल पे 2 ब्रेक सिलेंडर होता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। सवाल number thirty two, as mention in maintenance manual for wagons December 2022 revise 2.0 elastomeric pad condemning size in mm। जो वैगनों के लिए रख रखाव का मैनुअल है उसमें दिसंबर में जो संशोधन किया गया था 2.0 के अनुसार, तो इलेस्टोमेरिक पैड का कंडमिंग आकार कितना होता है, कितने एम एम में ये कंडम किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 42 mm, 42 mm में इनको कंडम किया जाता है, 42 mm में कंडम होता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, सवाल number 33, which of the following box and wagon requiring repair has must heavy repair before use. निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा बॉक्स एंड वैगन है जिसको उपयोग से पहले सबसे भारी मरम्मत यानी सबसे ज़्यादा मरम्मत करनी पड़ती है? चार कैटेगरी है, category E, category B, category C या फिर कैटेगरी डी। तो राइट आंसर होता है ऑप्शन सी इसका category C. Right answer option C category C. Category C में जो भी बॉक्स एंड वैगन आते हैं उनको सबसे ज़्यादा मरम्मत की जरूरत पड़ती है। सवाल number thirty four, what is the weakest link in the centre buffer coupler. Centre buffer coupler में सबसे कमजोर कड़ी कौन सी होती है, यानी उसका सबसे कमजोर पार्ट कौन सा होता है? तो वो होता है नकल। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल number thirty five, the high capacity draft gear is, जो हाई कैपेसिटी का ड्राफ्ट गियर होता है उसकी क्षमता कितनी होती है वो पूछा जा रहा है। तो ये है मार्क 50 या नहीं, high capacity draft gear is, वो मॉडल पूछा जा रहा है कि इनमें से जो चार मॉडल दिए गए इनमें से वो कौन सा मॉडल का ड्राफ्ट गियर है जो हाई कैपेसिटी जिसकी होती है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा मार्क 50। सवाल number thirty six, what type of centre buffer coupler used in Indian railway. Indian भारतीय रेलवे में किस प्रकार के सेंटर कपल कपलर का सेंटर बफर कपलर का इस्तेमाल किया जाता है? तो यहाँ पे किया जाता है A A R type, A A R type centre buffer coupler का इस्तेमाल किया जाता है इंडियन रेलवे में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल number thirty seven, what type of head and shank are used in A A R type centre buffer coupler. A A R type का जो सेंटर बफर कपलर होता है उसमें किस प्रकार के हेड और शैंक का इस्तेमाल किया जाता है? तो E and F type. Option में देखें तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, E and F type head और शैंक का इस्तेमाल किया जाता है। सवाल number thirty eight, the diameter of knuckle pivot pin is, knuckle pivot pin का व्यास डायमीटर कितना होता है? तो ये होता है फोर्टी एम एम, चालीस एम एम। राइट आंसर देखें तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी एम एम। सवाल number thirty nine, which among the buffer gear assembly absorbing the buffer impact. Buffer gear संयोजन में से कौन सा बफर प्रभाव को अवशोषित करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका A buffer spring, option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल number forty, the tractive effort of the loco to the individual wagons is transmitted with the help of. Loco का जो कर्षण बल होता है अलग अलग वैगनों तक किसकी सहायता से प्रेषित किया जाता है जाता है? तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा ड्रॉ गियर। ड्रॉ गियर की मदद से ये जो ट्रांसमिट होता है लोको का अट्रैक्टिव जो फोर्स होता है वो लोको से वैगन तक ड्रॉ गियर के माध्यम से जाता है। सवाल number forty one, Clevis और क्लीविस, क्लीविस और clevis pin are the part of, clevis और क्लीविस पिन किसके भाग होते हैं? तो ये होते हैं ट्रांजिट, ट्रांजिशन कपलर के, ट्रांजिशन कपलर के होते हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ट्रांजिशन कपलर। सवाल number 42, minimum diameter of wheel on treads on box wagon during service is. Service के दौरान जो बॉक्स वैगन होते हैं उसके ट्रेड पर पहिए का न्यूनतम व्यास कितना होता है? तो ये 860 एम एम होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 860 एम एम, 860 एम एम। सवाल number 43, the axle load of box N B C N B R N B O B R B T P N wagon is, यानी कि box N B C N B R N B O B R और B T P N wagon का एक्सल लोड कितना होता है? ये होता है 22.32 टन। तो ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बीस दशमलव, सॉरी बाईस नहीं, बीस दशमलव बत्तीस टन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल number 44, the colour coding of distributor valve of air brake good stock is. Air brake जो गुड्स स्टॉक होते हैं उसका जो कलर कोड होता है डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व का, वो किस कलर का होता है, क्या कलर होता है उसका? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ए येलो, येलो कलर का होता है। The colour coding of distributor valve of air brake goods stock is yellow. सवाल number 45, what is the capacity of control reservoir in goods train, यानी कि सीआर की बात हो रही है, जो गुड्स ट्रेन का सीआर होता है उनकी कैपेसिटी, उसकी कैपेसिटी कितनी होती है? तो वो होती है 6 लीटर। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यहाँ पे 6 लीटर। सवाल number 46, the wheel gauge should be measured on, wheel gauge को मापा जाना चाहिए कब? ऑफ लोड, यानी जब खाली हो, लोडेड वैगन जब लोड हो, off load loaded wagon both condition, यानी दोनों ऑफ लोड में या लोडेड वैगन या फिर एम्प्टी वैगन, कब इसको नापा जाना चाहिए? तो ऑफ लोड, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑफ लोड कंडीशन में व्हील गेज को मापा जाना चाहिए। सवाल number 47, in C T R B the grease use per axle box is. C T R B जो बैरिंग होता है उसमें एक्सल बॉक्स में कितना ग्रीस का इस्तेमाल किया जाता है? तो ये 455 प्लस माइनस 30 ग्राम होता है और राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। सवाल number 48, R D S O has stipulated 3 intermediate profile box and B C N wagon with flange thickness as 20, 22 and, तीसरा क्या है? फ्लैंज मोटाई 20, 22 और डैश के साथ आरडीएसओ ने तीन मध्यवर्ती profile box and BCN wagon निर्धारित किए हैं। तो दो तो यहाँ बता दिया है 20 और 22, तो तीसरा क्या है? तीसरा होता है 25 एम एम। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 25 एम एम। चलिए सवाल आगे देख लेते हैं। सवाल number 49, the new diameter of wheel for B O I wagon is, जो बी ओ आई वैगन होता है उसके जो व्हील होते हैं उसका नए पहिए का व्यास कितना होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा सी एक हज़ार एम एम, एक हज़ार एम एम नए पहिए का व्यास होता है। सवाल नंबर 50, the condemning diameter of B O B R wheel is, B O B R wheel का कंडमिंग डायमीटर कितना होता है? 906 एम एम होता है। तो ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा 906 एम एम। सवाल number 51, the radius at the root of the flange of new worm wheel profile is. नए घिसे हुए पहिए के प्रोफाइल के फ्लेंज की मूल पर त्रिज्या कितनी होती है, रेडियस कितना होता है। जो न्यू व्हील होता है उसमें यहाँ पे रेडियस पूछा जाए, रूट रेडियस की बात हो रही है, रूट रेडियस कितना होता है, तो ये चौदह एम एम होता है। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा चौदह एम एम। सवाल number fifty two, what should be permissible limit of ovality and taper of the journal. जो जर्नल का अंडाकार और जो टेपर की स्वीकार्यता होती है, परमिसिबल होता है, वो कितना होता है, कितना परमिसिबल होता है, तो ये होता है 0.1 एम एम। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 0.1 एम एम। चलिए अगला सवाल देखते हैं, सवाल number 53, what is the minimum lateral play between axle box lug and horn check for UIC type trolley. UIC type trolley में जो आ, लेट जो मिनिमम लेटरल प्ले होता है एक्सल बॉक्स लग और हॉर्न के बीच में, वो कितना होता है, तो इस देखिए ये बीस एम एम होता है। तो राइट आंसर देखें ऑप्शन में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा twenty M M, twenty M M. अगला सवाल, सवाल number fifty four, maximum longitudinal clearance between axle box lug and horn check for UIC type trolley are. अब यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल क्लियरेंस को पूछा जा रहा है, किसके किसके बीच में, axle box lug and horn के बीच में कितना होता है, तो ये अट्ठारह एम एम होता है, एटीन एम एम। तो राइट आंसर देखें तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह एम एम, एटीन एम एम। अगला सवाल, सवाल number fifty five, what is an integrated portion of the axle. धुरी का एकीकृत भाग क्या है, इंटीग्रेटेड पोर्शन कौन सा होता है एक्सल का, तो ये होता है जर्नल। तो राइट आंसर देखें तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा जर्नल। चलिए सवाल number 56, control rod diameter of air brake wagon is. Air brake wagon के अंदर जो कंट्रोल रॉड इस्तेमाल किया जाता है उसका डाया कितना और डायमीटर कितना होता है, वो होता है बत्तीस एम एम। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा थर्टी टू एम एम। सवाल number 57, piston stroke of boxing wagon is empty condition is. Boxing wagon खाली कंडीशन में पिस्टन स्ट्रोक कितना होता है, तो 85 प्लस माइनस 10 एम एम होता है। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा 85 प्लस माइनस 10 एम एम। सवाल number 58, dirt collector should be clean within. जो डर्ट कलेक्टर होता है उसको क्लीन किया जाना चाहिए कितने समय पे, तो ये हर आरोच में इसको क्लीन किया जाना चाहिए। तो राइट आंसर हो जाएगा option A, at the time of आरोच। सवाल number 59, the diameter of branch pipe of BP to DB for wagon is. Wagon के लिए जो बीपी पाइप से डीबी तक की ब्रांच पाइप होती है उसका व्यास पूछा जाता है, कितना व्यास होता है, तो ये बीस एम एम होता है। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा ट्वेंटी एम एम। सवाल number 60, for testing air pressure locomotive the test plate hole diameter is. वायु दबाव के लिए जो लोकोमोटिव का परीक्षण किया जाता है उसमें परीक्षण प्लेट में छेद का व्यास कितना होता है, 7.5 एम एम। ध्यान रखिएगा ये 7.5 एम एम होता है। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा 7.5 एम एम। सवाल number 61, the diameter of air brake cylinder is BVZC wagon is.
जो B V Z C wagon होता है उसमें एयर ब्रेक सिलेंडर का डायमीटर कितना होता है, डाया कितना होता है? तो इसका राइट आंसर तीन सौ पाँच एम एम। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन सौ पाँच एम एम। सवाल number sixty two, distance between the control rod head and the barrel of S A B is named. यानी कि जो कंट्रोल रॉड हेड और एस ए बी बैरल के बीच का जो डिस्टेंस होता है, जो डायमेंशन जिसको हम कहते हैं, वो उस डायमेंशन का नाम क्या है, उस डिस्टेंस को किस नाम से बुलाया जाता है, तो वो ए डायमेंशन कहलाता है। राइट आंसर देखें तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा ए डायमेंशन, यानी कि उस गैप में जो डिस्टेंस होता है, गैप होता है, तो उसको हम ए डायमेंशन कहते हैं। सवाल number sixty three, the amount of air pressure in C R of twin pipe system is. Twin pipe system में जो सी आर होता है कंट्रोल रिजर्वायर, उसमें जो एयर प्रेशर होता है वो कितना होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पाँच किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि जो सी आर होता है वो बीपी के थ्रू चार्ज होता है और बीपी का प्रेशर पाँच के लिए होता है, इसलिए सी आर का प्रेशर भी मैक्सिमम प्रेशर पाँच किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। चलिए अगला सवाल, सवाल number sixty four, in new wagon what is the door width tolerance permitted. जो नए वैगन होते हैं उसमें दरवाजे की चौड़ाई की टॉलरेंस कितनी होती है? तो ज़ीरो ये होती है ज़ीरो और minus five M M, plus zero minus five M M. तो राइट आंसर देखें तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल number sixty five, maintenance manual of Casnub bogies. Casnub bogie का मेंटेनेंस मैनुअल जो होता है वो कौन सा है इसमें से? तो जी नाइन्टी फाइव होता है। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा जी नाइन्टी फाइव। सवाल number sixty six, which is the major kharif crop in India. जो भारत में प्रमुख खरीफ फसल है वो कौन सा है? तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा राइस। सबसे ज़्यादा उत्पादन राइस की होती है। खरीफ फसल में देखें तो भारत में सबसे ज़्यादा पैदावार यहाँ पे राइस की होती है, चावल की होती है। सवाल number sixty seven, atmospheric humidity is measured by. वायुमंडलीय आर्द्रता किसके द्वारा नापी जाती है? यहाँ पे ये सारे मीटर का नाम दिया गया है, साइकोमीटर है, बी एनोमीटर है, लाइसीमीटर है या फिर हाइड्रोमीटर है। तो ये साइकोमीटर के द्वारा नापा जाता है, तो इसका ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा साइकोमीटर। सवाल number sixty eight, the earth is the largest distance from the sun on. जो पृथ्वी पर सूर्य से सबसे बड़ी दूरी कहाँ पे है? सबसे बड़ी दूरी किस दिन को कहाँ पे होती है, किस दिन पे होती है? अफेलियन। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा सी, जुलाई फोर्थ। जुलाई फोर्थ के दिन सबसे ज़्यादा दूर होता है सन पृथ्वी से। सवाल number sixty nine, India lies in the hemisphere. Bharat किस गोलार्ध में स्थित है? भारत किस गोलार्ध में स्थित है? नॉर्दर्न एंड ईस्टर्न, यानी कि उत्तर और पूर्वी गोलार्ध में भारत स्थित है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल number seventy, the Satpura range is situated between two west following rivers they are. Satpura, जो सतपुड़ा का पर्वत श्रृंखला है वो पश्चिम की ओर से बहने वाली किन दो नदियों के बीच में स्थित है? तो ये नर्मदा और तापी नदी के बीच में है। तो ऑप्शन देखें तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नर्मदा एंड तापी। सवाल number seventy one, the highest law officer in the state is.
किसी भी राज्य का सबसे बड़ा कानून अधिकारी कौन होता है, लॉ ऑफिसर कौन होता है? तो ये एडवोकेट जनरल होता है, जिसको एजी कहते हैं। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एडवोकेट जनरल। सवाल number 72, a light sensitive device that converts drawing, printed text और अदर इमेजेस into digital form is. जो लाइट सेंसिटिव डिवाइस होता है जो कन्वर्ट कर देता है ड्राइंग को प्रिंटेड टेक्स्ट और अदर इमेज में, तो वो डिजिटल फॉर्म में, तो उसको हम क्या कहते हैं, कौन सी वो चीज़ होती है? तो वो स्कैनर होता है। स्कैनर के थ्रू ही हम किसी भी चीज़ को, ये लाइट सेंसिटिव होता है तो किसी भी हम टेक्स्ट को हम उसको या ड्राइंग को हम टेक्स्ट के रूप में या फिर इमेज के रूप में डिजिटली हम इसको कन्वर्ट कर लेते हैं, तो ये स्कैनर कहलाता है, स्कैनर होता है। सवाल number 73, who gave the call for evergreen revolution. जो एवरग्रीन रेवोल्यूशन होता है उसको, उसका कॉल किसने, आह्वान किसने किया था? तो ये हो, इसका आह्वान किया था एम एस स्वामीनाथन। हाँ, M S Swaminathan, right answer हो जाएगा option A, M S Swaminathan. सही है कि गलत है आप लोग कमेंट करके बताना, है ना, ये वाला ऑप्शन सही है कि गलत है कमेंट करके बताना। सवाल number 74, electrical bulb filament is made of. जो इलेक्ट्रिकल बल्ब होता है उसका जो फिलामेंट होता है वो किस चीज़ से बना होता है? तो वो टंगस्टन से बना होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। हालांकि अब बल्ब तो ये आता नहीं है, जो पहले पीले वाले बल्ब होते थे ना, जिसके अंदर एक पतली सी तार होती थी जो कि जलती थी, तो जिससे बल्ब में रोशनी पैदा होती थी, उसकी बात हो रही है। टंगस्टन का बना होता है। आजकल तो एलईडी बल्ब होता है, तो एलईडी बल्ब में इसका इस्तेमाल नहीं होता है। तो ये पुराने बल्ब में जो होते थे 100 वाट 200 वाट के, तो उसमें ये टंगस्टन का इस्तेमाल किया जाता था। चलिए सवाल number 75, which of the following is a non, निम्नलिखित में से कौन सी अधातु है non metal the remain liquid at room temperature. जो भी यहाँ पे ये चार ऑप्शन दिए गए इनमें से वो कौन सी धातु है जो कमरे के तापमान पे तरल रहती है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे B, bromine. Bromine, bromine, bromine होगा या ब्रोमीन होगा पता नहीं, जो भी है ब्रोमीन ही हम पढ़ लेते हैं, ब्रोमीन, ठीक है, हिंदी में ब्रोमीन लिखा है तो ब्रोमीन पढ़ लेते हैं, ये bromine. Right answer option B हो जाएगा। चलिए सवाल number 76, what is stablecoin recently mention in news. हाल ही में समाचारों में उल्लेखित स्टेबलाइकन क्या है? क्या है भाई ये? ये तो हमको भी नहीं पता क्या है <laughs> लेकिन ऑप्शन में दिया गया है क्रिप्टो करेंसी, यानी कि ये क्रिप्टो करेंसी का नाम है, एक डिजिटल पैसा है भाई। क्रिप्टो करेंसी का बहुत जाल चल रहा है अभी, आप इंटरनेट पे देख रहे होंगे क्रिप्टो करेंसी, जिसको देखो वही क्रिप्टो करेंसी खरीद रहा है, यानी कि ये क्रिप्टो करेंसी का नाम है। ये एंड्रॉयड मालवेयर नहीं है, करेंसी और आयरलैंड नहीं है, और नेम ऑफ एवब नहीं है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी दिया गया है, तो यहाँ पे हम इसको मान के चलते हैं। अगर आप लोगों में से किसी को पता हो तो बताना है ना, इसके बारे में अगर और डिटेल पता हो तो ज़रूर कमेंट करके बताना, क्रिप्टो करेंसी। चलिए अगला सवाल देखते हैं, सवाल number seventy seven, Kalamkari art form recently seen in news in mainly practised in which state.
हाल ही में समाचारों में देखी गई कलमकारी कला शैली मुख्य रूप से किस राज्य में प्रचलित है? इसका आंसर होगा ए, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में है। सवाल नंबर 78, मैकेंजी नदी यानी कि Mackenzie river recently seen in news in the largest and longest river basin of which country. जो ये मैकेंजी जो रिवर है इसको किस देश की सबसे बड़ी और सबसे लंबी नदी बेसिन कहा जाता है? और इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे बी हो जाएगा, कनाडा। ये कनाडा में ही है, राइट आंसर बी हो जाएगा, कनाडा। चलिए सवाल number 79, recently which organisation announce rupees 750 crore AgriSure fund to promote innovation in agriculture. हाल ही में किस संगठन ने कृषि में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए 750 करोड़ रुपए के एग्रीश्योर फंड की घोषणा की थी? तो ये NABARD, N A B A R D, option A इसका राइट आंसर हो जाएगा, नाबार्ड ने ये घोषणा की थी। सवाल number 80, which day is observed as world youth skill day every year. हर वर्ष कौन सा दिन विश्व युवा कौशल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 15 जुलाई। 15 जुलाई ऑप्शन में तो यहाँ पता नहीं, हिंदी में दिया है यहाँ पे 15 जुलाई, ये राइट आंसर हो जाएगा 15 जुलाई। Fill in the blanks for me breakfast is dash best meal of the day. तो यहाँ पे क्या होगा, ए होगा, एन होगा, डी होगा, या फिर इनमें से कोई नहीं होगा। तो यहाँ पे द होगा, the. Fill in the blanks for me breakfast is the best meal of the day, तो यहाँ पे टी एच ई द भरा जाएगा। सवाल number 82, fill in the blanks I bought dash horse dash ox and dash buffalo. क्या क्या भरा जाएगा? तो यहाँ पे ए एन वाला मामला है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि I bought a horse an ox, noun pronoun वाला बात है, एंड ए बफेलो। ठीक है, ये ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल number 83, which is the largest city in Madhya Pradesh by population. Madhya Pradesh का जनसंख्या के हिसाब से सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो वो है इंदौर। जनसंख्या के हिसाब से सबसे बड़ा शहर इंदौर है। सवाल number 84, one word substitution for story of old time goods और गॉड्स और हीरोज is, option C हो जाएगा लीजेंड। 85, सवाल number 85, detect error in part of sentence Ram was senior to same in Sam in college. तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, Ram was senior to Sam in college, इनमें से क्या एरर, तो कोई एरर नहीं है, नो एरर, ये सेंटेंस पूरी तरह से ठीक है, तो नो एरर, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल number 86, where is the famous Khajuraho group of temples located. Khajuraho group का जो टेम्पल्स, जो खजुराहो टेम्पल्स है वो कहाँ पे लोकेटेड है, कौन से जगह पे है? तो ये छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
सवाल number 87, which city in Madhya Pradesh is known as the city of lake. Madhya Pradesh का वो कौन सा शहर है जिसे झीलों का शहर कहा जाता है? तो भोपाल है, बड़ी बड़ी झीलें हैं इसमें। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, भोपाल। बहुत बड़ी बड़ी झीलें हैं और बहुत सारी झीलें हैं, तो भोपाल को झीलों का शहर भी कहा जाता है, नवाबों का शहर तो कहा जाता है, झीलों का शहर भी कहा जाता है। सवाल number 88, Sanchi Stupa is a which state. Sanchi Stupa किस राज्य में स्थित है? तो ये भी मध्य प्रदेश में है, भोपाल के पास ही है। या राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, मध्य प्रदेश। सवाल number 89, what is the state river of Madhya Pradesh. Madhya Pradesh का जो स्टेट रिवर है, मध्य प्रदेश की राज्य नदी जिसको कह सकते हैं, वो कौन सी है? तो नर्मदा है। नर्मदा इसकी जो राज्य है मध्य प्रदेश, उसकी राज्य नदी कहलाती है। सवाल number 90, what is the state fruit of MP. Madhya Pradesh का स्टेट फ्रूट कौन सा है, राजकीय फल जिसको कह सकते हैं कौन सा है? तो ये मैंगो है, आम है। अधिकतर स्टेटों में मैंगो ही है। सवाल number 91, Ajit has a certain average for 9 inning, in the 10th inning he score 100 run, there be increase has average by 8 run, he new average. Ajit के पास 9 पारियों के लिए एक निश्चित औसत है, 10वीं पारी में उन्होंने 100 रन बनाए जिससे उनका औसत 8 रन बढ़ गया। अब उनका नया औसत क्या है? तो ये मैथ का सवाल है। मैंने पहले वीडियो में कहा कि मैथ का सवाल रटने वाली चीज़ नहीं होती है, अलग-अलग होती है। यहाँ पे कुछ और दिया है, अगले सवाल, अगले जो एग्जाम होगा उसमें कुछ और सवाल होगा। जैसे कि ऊपर के सवाल अगर हम देखें कि सांची स्तूप कहाँ है, तो ये फिक्स है, ये सवाल बदल नहीं सकता। सांची स्तूप कहाँ है, किस स्टेट में है, ये वही रहेगा। आप इसको रट सकते हैं, याद कर सकते हैं मध्य प्रदेश में, लेकिन ये याद करने की चीज़ नहीं है। तो मैथ के सवाल हम नहीं लेते हैं, मैथ के सवाल में लेने से कोई मतलब नहीं है, बहुत सारा टाइम लगता है मैथ का सवाल करने में, तो इसको छोड़ेंगे हम। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं राजभाषा में। राजभाषा में हम जो देख लेते हैं, सवाल नंबर हमारा 101 है राजभाषा में। संविधान सभा ने हिंदी को राजभाषा के रूप में कब स्वीकार किया? 14 सितंबर 1949। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, 14 सितंबर 1949। सवाल नंबर 102, सवाल नंबर 102, राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ? तो 10 मई 1963 को। राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, 10 मई 1963। सवाल नंबर 103, राजभाषा नियम 1976 के नियम 11(2 के अनुसार केंद्र सरकार के किसी कार्यालय में प्रयोग किए जाने वाले रजिस्ट्रारों के प्रारूप और शीर्षक किस भाषा में लिखे जाने चाहिए? तो ये हिंदी और अंग्रेजी दो भाषा में होते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में। सवाल नंबर 104, किस नियम में हिंदी में प्रवीणता की परिभाषा दी गई है? तो नियम 9 के अंदर ये परिभाषा दी गई है। सवाल नंबर 105, क्षेत्रीय भाषा कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो ये महाप्रबंधक होते हैं, जो उनके यहाँ पे जीएम होते हैं, महाप्रबंधक। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर 106, कमल कमलापति कमलपति त्रिपाठी राजभाषा स्वर्ण पदक की पुरस्कार राशि क्या है? तो ये दस हज़ार है। ऑप्शन में देखिए तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर 107, केंद्रीय हिंदी शिक्षण संस्थान किन मंत्रालय के अधीन आता है? और ये गृह मंत्रालय के अधीन आता है। देखिए मैंने राजभाषा के ऊपर दो वीडियो बनाए, कम से कम उसमें सौ सवाल लिए हैं। अगर आप वो दो वीडियो देख लेते हैं तो राजभाषा के हर सवाल को आप सॉल्व कर लेंगे। राजभाषा राजभाषा से जुड़े हुए जितने भी सवाल हैं उन दोनों वीडियो में कवर किया गया है, तो एक बार चैनल पर जाकर आप जरूर देख लेना। सवाल नंबर 108, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 10 जनवरी, राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। सवाल नंबर 109, संघ का राजकीय कार्य हिंदी में करने के लिए वार्षिक कार्यक्रम कौन तैयार करता है? तो ये गृह मंत्रालय तैयार करता है। ऑप्शन में देखिए तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर 110 जो कि लास्ट है, गृह मंत्रालय के अंतर्गत राजभाषा विभाग की स्थापना कब हुई थी? तो वर्ष उन्नीस सौ पचपन में हुई थी, सॉरी उन्नीस सौ पचपन। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, वर्ष 1955। तो ये जितने भी सवाल थे ये खत्म हो गए। आपको ये पूरी जानकारी कैसी लगी? इसमें अगर कहीं कोई गलत ऑप्शन होगा, गलत आंसर होगा तो आप बताइएगा कमेंट करके। हमसे भी गलती हो सकती है, हर किसी से गलती हो सकती है, हमसे क्या किसी से भी गलती हो सकती है, तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।